हाँ ठीका कल 5 बजे जिलाएंगे रावन को हाँ हाँ ठीके भाई ये दुषहरा किमनाते हैं हम लोग तुझे इतना भी नहीं पता नैं तू ही बता दे यार र्ट्शहरा का मतलब कया है पता नहीं रावन के दस्सरते तो दसर दससेर दससेरा दससेरा लेकिन हम दुशहरा मनाते क्यों हैं चल मैं तो छे शुरू से बताता हूं तो हुआ ये के जो रावण की बहन मोना थी पर रावण की बहन का नाम तो कुई शुर्प पंखा था वो पहले था बाद में उसने नया धार कड बनवा के मोना नाम रख ली अपना फिर जो मोना थी वो अपने राम जी के भाई लक्षमन से दोस्ती करना चाहती थी पर लक्षमन का पहले से ही गाउं के सरपंच की बेटी के साथ चक्कर चल रहा था फिर मोना इस बात से गुसा होगी उसने लक्षमन को वाटसाप पे इंस्टाग्राम पे मेसेज़ किया अच्छा फिर मोना ने लक्षमन को बहुत मैसेज की यह पर लक्षमन ने एक भी रिप्लाई नहीं दिया फिर फिर मोना दुखी होके इस्टाग्राम पे रीले मिलाने लग गई फिर फिर जब रावण को यह बात पता चली के मोना लक्षमन से दोस्ती करना चाहती है तो रावन ने मोना को बोला के सालीद तू हुमारे परवार का ना कटवाएंगी फिर फिर वही बात हुई लक्षमे ने मोना का ना काट दिया तो फिर मोना सांस कैСे लेती थी मूमें मूम से सांस लेती थी वो अच्छा फिर क्या हुआ फिर हनुमान जी ने फेस्बुक पे स्टोरी डाल दी कि हमने रावन की बेहन का ना काट दिया है फिर भाईया रावन ने हनुमान जी की स्टोरी देखी और रावन को आया कुस्सा फिर फिर रावन अपने हीरो होंडे पे आया और वही बात हुई क्या रावन का चलान काट दिया पोलिस वालोंने क्योंकि हेलमेट नहीं पहना था उसने फिर क्या हुआ फिर रावन ने सीता हरन बजार से दस हेलमेट खरी दे दस हेलमेट क्यों दस सिर्थे न उसके इसलिए हाँ फिर फिर क्या होना था रावन सीता जी को अपने हिरो होंटे पे उठा के ले गया फिर, फिर हनुमान जी और राम चंदर जी अपने साइकल पे श्री लंका गए साइकल पे? फिर, और वहां उन्हें with, कुमार संघाकार और मलेंका से रावन के घर का पता पुछा फिर फिर राम जी रावन के घर पहुंचे रावन को रसी पे बैठके अंगूर खा रहा था फिर फिर राम जी ने अपना तीर निकाला और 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 रावन को हेडशोट से मार दिया तो इसलिए हम मनाते हैं दुशेहरा वाओ यार तुशे कितनी नौलिज है अरे पीटा तरह बार्मी का रिजल्ट आ गया पास या फेल अरे पीटा हिंदी में फेल है तू हिंदी में फेल है तू दुशहरी पे निबंद लिखना था ये वो भी गलत लिखाया क्या हूँ क्या हूँ